नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Exam Book चैनल में। दोस्तों, जैसा कि अभी आज जो है आपका आंसर की आ चुकी है dvpst के लिए रिजल्ट जो है आपका रिटन का रिजल्ट आज रात तक या फिर कल आपको देखने को 100% मिल जाएगा। dvpst के लिए डेट्स के लिए कुछ जो है स्नैपशॉट्स वायरल हुए हैं, कुछ चीज़ें मैंने पता भी करवाई हैं, तो वो स्नैपशॉट बिल्कुल ठीक हैं। आपके dvpst 25 मार्च से 7 अप्रैल तक आपका dvpst चलेंगे। क्या है देख लेते हैं। देखिए इसमें क्या है, अलग अलग डेट दी गई है। 25 तारीख को स्वतंत्रता सेनानी और आपका भूतपूर्व सैनिकों के लिए आपका रहेगा। इसकी जो टाइमिंग होगी वो नौ बज के सुबह नौ बजे से लेके और शाम को तीन बजे तक आपका जो है ये आपका टाइमिंग रहेगी हर एक दिन की। प्रत्येक दिन तीन से लेके छः बजे तक, ठीक है। आपत्तियों का तीन बजे के बाद तीन से लेकर छः बजे तक आपका आपत्तियों का निरस्तीकरण किया जाएगा। जो भी आपको आपत्ति हो वो आप कर सकते हैं। तो 25 तारीख को आपका स्वतंत्रता सेनानी, 26 और 27 में आपको महिलाओं का है, शुरुआत में ही 26 तारीख और 27 तारीख को। फिर उसके बाद 28 से 28 से 28 से 29, 28 और 29 तारीख को ऐसे देख लीजिए कि 25 तारीख को आपका जो आपके स्वतंत्रता सेनानी, स्वतंत्रता सेनानी और 26 27 को आपका फीमेल और, और आपका 28 और 29, 28 और 29 को आपका एससी एंड एसटी और 30 29 30 व दो पाँच तक, मतलब 30 से लेके 2 तक ये आपका ओबीसी, ठीक है। और आपका फिर 3 से लेके 6 तक जनरल कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस, जनरल एंड ईडब्ल्यूएस। और 7 तारीख आपको रिजर्व में दी गई है कि जो भी अनुपस्थित वगैरह रहते हैं, तो इसमें यह भी आपको पता चल गया कि अनुपस्थित वगैरह जो भी हैं उनका, उनका जो है वो 7 तारीख को रहेगा, अगर कोई किसी कारण पर अनुपस्थित रहता है। 1 तारीख को रविवार है तो रविवार का अवकाश रहेगा, उस दिन आपकी नहीं होगी, ठीक है। 25 तारीख से लेके और 7 तारीख तक आपका dvpst की डेट ये आपकी फाइनल हो चुकी है। ये पूरा बोर्ड है, इस तरीके से जो अधिकारी वगैरह रहेंगे वो रहेंगे। और ये पूरी ऑफिशियल आपकी 14 तारीख की देखिए इसमें डेट भी पड़ी हुई है आज की, आर के विश्वकर्मा जी के साइन है, तो ये बिल्कुल ठीक है, ठीक। तो भाई ये आपको डेट मैंने बता दी, 25 को स्वतंत्रता सेनानी, 26 27 को फीमेल, 28 29 को एस सी एस टी और 30 से लेके 2 तारीख तक ओबीसी और 3 से लेके 6 तारीख तक जनरल और ईडब्ल्यूएस और 7 तारीख को वो लोग जो रिजर्व आपके रहेंगे, मतलब जो अनुपस्थित रहेंगे, जिन जिनका जो है किसी भी तरीके से, मान लीजिए कोई ऐसा कैंडिडेट होगा जिसने अपना सर्टिफिकेट पेश नहीं कर पाया तो उसको 7 तारीख का टाइम दे देंगे, भाई आप 7 तारीख तक आगे अपना, अपना जो है जो भी सर्टिफिकेट वगैरह है वो जमा करना है, तो बी प्रिपेयर। हाँ, बाकी आगे मैं आपको बता दूं कि रनिंग आपकी कब तक हो सकती है, तो रनिंग आपकी 10 अप्रैल से, ये आपका रनिंग के चांसेस सबसे ज़्यादा बनते हैं, ठीक है। सॉरी, 10 मई से, 10 मई से आपके रनिंग के चांसेस सबसे ज़्यादा बनते हैं, ठीक है। तो ये आपका पूरा जो है, क्योंकि देखिए 7 मई तक तो आपका यही चल रहा है, 25 अप्रैल से आपका ये शुरू हो जाएगा dvpst और आपका 7 मई तक ये चलेंगे, और 10 मई से लेके और लगभग लगा लीजिए, लगा लीजिए 20 मई तक आपका जो है डी दौड़ आपकी होगी, ठीक है। जो भी आप फर्दर अपडेट होगा वो आपको बताया जाएगा। धन्यवाद।